नमस्कार दोस्तों, मैं जेपी डांडिया आप सभी का आपके अपने YouTube channel Dandia electrical study पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे कि Poly Phase System में अर्थात थ्री फेज सिस्टम में कला अनुक्रम क्या होता है, Phase Sequence क्या होता है। दोस्तों वैसे तो आप लोग इसके बारे में अच्छी तरह जानते हो कि Phase Sequence क्या होता है, RYB phase sequence होता है। लेकिन आज उसके बारे में देखें कि Phase Sequence की दिशा क्या होगी, RYB कैसे होगा, परीक्षा में किस प्रकार RYB को बदल कर BRY पूछ सकते हैं, YBR पूछ सकते हैं, इस प्रकार के प्रश्न को घुमाकर पूछ सकते हैं। तो आज उनके बारे में देखें कि RYB नहीं होगा तो क्या होगा और RYB phase sequence सही नहीं होने पर किस प्रकार की मशीनों पर प्रभाव पड़ेगा, क्या प्रभाव पड़ेगा, जिससे कि पूरे अपने भारत में कला अनुक्रम सही नहीं होने से ये कहाँ कहाँ इफेक्ट होगा और किस मशीनों जो कौन कौन सी मशीनें प्रभावित होंगी और इसको RYB ही क्यों कहा गया, ये आज देखते हैं। और भारत में Phase Sequence क्या होता है और क्या है वो देखते हैं। तो अब देखेंगे कि तीन फेज प्रणाली में, किसमें, थ्री फेज सिस्टम में देख रहे हैं, तीन फेज सिस्टम में Phase Sequence क्या होता है, Phase Sequence की बात कर रहे हैं जिसको बोलते हैं तीन फेज कला अनुक्रम, इसका अध्ययन करेंगे आज। दोस्तों वैसे देखा टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि मशीनों के हिसाब से, ट्रांसफार्मर के हिसाब से, अपने उत्पादन के हिसाब से, भारत देश में प्रत्येक मशीनों के प्रत्येक एक एक जो औद्योगिक क्षेत्र उनके हिसाब से Phase Sequence का बहुत ज़्यादा महत्व है। मैं आपको बताऊंगा कितना महत्व है और क्यों महत्व है, लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि भारत में RYB है या BRY है या IYBR है, इसके बारे में देखें क्या होता है और किस प्रकार इसका निर्धारण किया गया था, उस निर्धारण का भी अध्ययन करेंगे। ठीक है, तो आप लोगों को इसके बारे में बताऊं, थोड़ा रेफरेंस दूं आप लोगों को कि तीन फेज प्रणाली जो होती है उसमें तीन वाइंडिंग होते हैं। आप लोगों ने Poly Phase का चैप्टर मेरे से पढ़ा, मैंने आपको पॉइंट टू पॉइंट पढ़ाया है और जितनी बातें आज बताऊंगा वो मैं बातें आपको बता चुका हूँ, वो चीज़ें मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, आपको ध्यान होगी, मैं बता रहा हूँ सारी बातें, आपको ध्यान होगी तो आपको दोहराई जाएंगी, आपके दिमाग में आएंगे, आपने नोट्स बनाए होंगे, पढ़े होंगे। तो देखो क्या होता है, तीन फेज प्रणाली में तीन वाइंडिंगें होंगी, तीनों वाइंडिंगों को 120 डिग्री के अंतर पर आर अल्टरनेटर में स्थापित किया जाता है। तीनों वाइंडिंगों को कितने डिग्री पर, 120 डिग्री पर। ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, काफ़ी बार परीक्षा में पूछा जाता है कि तीन फेज सिस्टम में कला अनुक्रम या फेज कलांतर का मान कितना होता है, 120 डिग्री का होता है। तो क्या कह सकते हैं कि तीन फेज प्रणाली में तीन कुंडलें या तीन कॉइल 120 डिग्री के अंतर पर स्थापित होती हैं और जब उन्हें फैराडे के नियमानुसार किसी चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाता है या चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन में रखा जाता है तो तो उनमें EMF उत्पन्न होता है। तो ये तीन कॉइलें होंगी तो तीन फेज उत्पन्न होंगे, और तीनों फेजों में जो EMF उत्पन्न होगा उनके बीच में कितने डिग्री का कोण होगा, 120 डिग्री का कोण होगा। ये आप लोग अच्छी तरह जानते हो, मैंने सिर्फ इसको दोहराया है। अब मैं आपको एक छोटा डायग्राम बना के दिखाता हूँ, फिर आपको बताता हूँ किस प्रकार RYB होता है। जैसे आप लोगों ने क्या देखा था कि तीन कॉइलें बताइए, मैं यहाँ पे किसी चुंबकीय फ्लक्स में रखकर घुमाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे क्या लिया, मैंने यहाँ पे एक एन पोल ले लिया, ये ले ली मैंने एक कॉइल, जैसे ये अल्टरनेटर ले लिया, गौर से देखना मेरी बात, ये रोटर ले लिया और इसमें तीन कॉइलें रखी मैंने आपको। कौन कौन सी, एक कॉइल ये रखी, मैं आपको रेड कलर से दिखा देता हूँ कि तीन कॉइल कौन कौन सी। ये कॉइल रखी आप लोगों ने, एक कॉइल ये रखी आप लोगों ने, 120 डिग्री के अंतर पर दूसरी कॉइल रखी आप लोगों ने, और 120 डिग्री के अंतर पर तीसरी कॉइल रखी आप लोगों ने। ये तो आप लोगों ने एक कॉइलें रख दी। अब क्या होगा, आप लोगों को फैराडे का नियम याद होगा, फैराडे का नियम से तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप लोगों ने ले लिया दूसरा पोल, कौन सा पोल ले लिया, ये ले लिया एन पोल और ये ले लिया एस पोल। आप लोग जानते हो कि एन पोल के लंबवत जो भी चालक तार रहेगा, जो भी कॉइल रहेगी, उसमें EMF का मान सबसे अधिक रहेगा। मान लीजिए मैं इस रोटर को ये लिख लिया मैंने आर फेज, या मैंने लिख दिया you, we और डब्ल्यू, तीन कॉइलें ली हैं। यहाँ फेज उत्पन्न होंगे आर, ठीक है ना, ये लिख देता हूँ मैं यहाँ पे आर, ये वाई और ये बी। 120 डिग्री का अंतर है तीनों में। इसको मैंने एंटी क्लॉकवाइज घुमाया, कैसे घुमाया, एंटी क्लॉकवाइज घुमाया, ऐसे घुमा देता हूँ इसको। ये क्या है, DOR है। आप समझ रहे हैं मेरी बात को, आपको अच्छी तरह समझ में आएगा। फिर इसको मैं ऐसे दिखा देता हूँ कि ये तीनों को, इसका मैग्नीट्यूड दिखाऊँ आप लोगों को, ये एक, ये दो और ये तीन, ऐसे 120 डिग्री के अंतर पर तीनों का मैग्नीट्यूड है। यहाँ लिखेंगे आर, यहाँ लिखेंगे वाई और यहाँ लिखेंगे बी, और ये आपका स्टार पॉइंट। 120 डिग्री का अंतर होगा। यहाँ लिख दो कि तीनों के मध्य 120 डिग्री का अंतर है, मतलब तीनों कॉइलें 120 डिग्री के अंतर पर स्थापित की गई हैं। इसको कैसे घुमाएंगे, इसको घुमाएंगे आप लोग एंटी क्लॉकवाइज, ऐसे घुमाएंगे। ये एंटी क्लॉकवाइज है, DOR direction of rotation है। अब समझोगे आप लोग। अब क्या होगा, जैसे ये आर कॉइल है, ये you coil है, ये एन पोल के लंबवत आई, एन पोल के लंबवत आई तो क्या होगा, इसमें EMF का मान सबसे अधिक होगा। अब मेरी बातें गौर से सुनना, इसको कैसे घुमाएंगे, एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे। कह सकते हैं यदि इन तीनों कॉइलों को एंटी क्लॉकवाइज घुमाया जाए तो सबसे पहले आर फेज में EMF का मान सबसे अधिक होगा। तो क्या कह सकते हैं, आर कॉइल में आर फेज में अधिकतम वोल्टता उत्पन्न होगी, होगी कि नहीं होगी, क्यों, क्योंकि ये एन पोल के लंबवत है।
ये फैराडे के नियम था। फिर कहते हैं यदि ये आर कॉइल 120 डिग्री घूम जाती है, R coil 120 degree anti clockwise घूम जाती है, तो क्या होता है, ये वाई फेज are phase का स्थान ग्रहण कर लेगा और आर फेज बी का स्थान ग्रहण कर लेगा और बी फेज वाई फेज का स्थान ग्रहण कर लेगा। ये दो चीजें आ जाएंगी। इसका कितने डिग्री के बाद में, 120 डिग्री घूमने के बाद। तो ये कह सकते हैं कि आर फेज के 120 डिग्री घूमने के बाद वाई कॉइल are phase का स्थान, आर फेज का या आर फेज का स्थान ग्रहण करेगी, अर्थात वाई एन पोल की लंबवत आएगी और वाई कॉइल में या वाई फेज में ईएमएफ का मान सबसे अधिक उत्पन्न होगा। एक बात याद रखना। फिर कहेंगे इस आर कॉइल के 240 डिग्री घूमने के बाद, अर्थात वाई यहां होगी, वाई के 120 डिग्री घूमने के बाद क्या होगा, तीसरी कंडीशन आएगी कि ये वाई यहां पे आएगा, बी यहां पहुंच जाएगा और आर यहां पहुंच जाएगा। तीसरी कंडीशन में तो बी फेज में ईएमएफ का मान सबसे अधिक होगा, होगा कि नहीं होगा? तो बी फेज में अधिकतम होगा कितने डिग्री के बाद में, आर कॉइल से 240 डिग्री के बाद में, वाई कॉइल से 120 डिग्री के बाद में। मैं आपको लिखवाऊंगा सारी बातें। तो क्या कर सकते हैं अब बताओ, सबसे पहले किस कॉइल में ईएमएफ का मान सबसे अधिक हुआ? सबसे पहले आर कॉइल में, फिर वाई में, फिर बी में। कितने डिग्री के बाद? सबसे पहले आर के 120 डिग्री घूमने के बाद फिर वाई आया, या तो फिर कह सकते हैं कि वाई के 120 डिग्री घूमने के बाद बी आता है, या आर कॉइल के 240 डिग्री घूमने के बाद बी आता है। तो इस प्रकार इन तीनों कॉइल में बारी बारी से 120 डिग्री के बाद अधिकतम ईएमएफ उत्पन्न हुआ। तो कह सकते हैं किसी तीन फेज कॉइल में, क्या कहेंगे, तीन फेज सिस्टम में अल्टरनेटर में तीनों कॉइलों या फेजों में, जैसे RYB की मान लेते हैं, अधिकतम ईएमएफ प्राप्त करने के क्रम को Phase Sequence कहते हैं। अधिकतम ईएमएफ प्राप्त करने के क्रम को। अब मान लीजिए कि यहाँ बी कॉइल होती तो आर के घूमने के बाद क्या आती, बी आती। तो क्या कह सकते थे कि पहले आर कॉइल ने ईएमएफ उत्पन्न किया सबसे अधिक, फिर बी ने किया, फिर वाई ने, RBY हो सकता था। लेकिन भारत में ऐसा नहीं है, भारत में ऐसा नहीं है। भारत में एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे, आर कॉइल घूमने के बाद आएगी वाई और वाई घूमने के बाद आएगी बी, इसलिए RYB Bharat में Phase Sequence है। थ्री फेज सिस्टम का Phase Sequence भारत में कैसा है, RYB है। काफी बार पूछा जाता है भारत का कला अनुक्रम क्या है, थ्री फेज सिस्टम का कला अनुक्रम भारत में क्या है, RYB है। RYB का full form red yellow blue. अब मैं आपको लिखवा देता हूँ इसकी बातें, क्या लिखेंगे <clears throat> इसके बारे में लिख लो आप लोग। क्या लिखेंगे, जब तीन फेज प्रणाली में, क्या लिखेंगे, तीन फेज प्रणाली में लिख लो, तीन फेज सिस्टम में या सिस्टम या प्रणाली में, तीन फेज सिस्टम में तीन कॉइलें 120 डिग्री के अंतर पर, तीन कॉइल 120 डिग्री के अंतर पर अल्टरनेटर में स्थापित की जाती हैं। होगी एक तो ये स्थापित की जाती है, ये आप लोग अच्छे तरह जानते हो, पहले से ही आपको पता है क्योंकि पूरा पॉलीफेज का चैप्टर पढ़ते आ रहे हैं तो तुरंत ध्यान होगा। जब इन्हें क्या लिखेंगे, अब कहेंगे इन्हें, इन तीनों कॉइलों को, तीन कॉइल्स को किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, किसी चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन में, लिख लो चुंबकीय परिवर्तन में रखा जाता है, तो क्या होगा, फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमानुसार, फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियमानुसार ईएमएफ उत्पन्न होता है, ईएमएफ उत्पन्न होता है, ये सही बात है, उत्पन्न होता है, होगा कि नहीं होगा? जो ईएमएफ उत्पन्न होगा, जो ईएमएफ उत्पन्न होगा तो प्रत्येक फेज में तीन फेज होंगे, तीन कॉइल होंगे, तो प्रत्येक फेज में क्या लिखेंगे, अगला पॉइंट, प्रत्येक फेज में 120 डिग्री का कलांतर होगा। प्रत्येक फेज या वोल्टेज लिख लो, प्रत्येक फेज वोल्टेज में, वोल्टता में, प्रत्येक फेज या वोल्टता में 120 डिग्री का कला अंतर उत्पन्न होगा। अब क्या लिखेंगे, जब इन्हें एंटी क्लॉकवाइज घुमाया जाएगा, क्या लिखेंगे, जब इन्हें एंटी क्लॉकवाइज लिख लो, जब इन्हें एंटी क्लॉकवाइज, एंटी, यहीं से लिख लो अगला पॉइंट, इन्हें एंटी क्लॉकवाइज घुमाया जाता है तो सबसे पहले आर फेज, are coil लिख लो, आर फेज की कॉइल, आर फेज की कॉइल में अधिकतम ईएमएफ उत्पन्न होगा, अधिकतम ईएमएफ उत्पन्न होगा। एक लाइन ये लिखनी थी, अब आगे मैं आपको बताता हूँ लिखना। अब देखो आर के 120 डिग्री घूमने के बाद, आपको याद रहेगा Phase Sequence, are के 120 डिग्री घूमने के बाद या फिर 120 डिग्री घूमेगा, आर 120 डिग्री घूमेगा तो कभी कभार आता है, कितने डिग्री घूमने के बाद आता है 120 डिग्री, या लिख लो 120 डिग्री या 2 पाई बाई 3, 2 पाई बाई 3 कितना आता है, 120 ही आता है, क्योंकि पाई का मान 180, 180 को 20 से गुणा करेंगे 2 से तो आएगा 360, 360 में 20 का भाग देंगे तो आएगा 3, ये आएगा 360 3 का भाग देंगे तो क्या आएगा 120 डिग्री आएगा। 2 पाई बाई 3 डिग्री घूमने के बाद, घूमने के बाद आता है। 3 पाई बाई 2 डिग्री घूमने के बाद क्या आएगा, वाई कॉइल में, किसमें, वाई कॉइल, वाई फेज की कॉइल में, वाई फेज की कॉइल में। आप समझ गए होंगे कि ये आप लोगों को पहले बताया था कि ये कितने हैं, ये RYB है, ये RYB है। 120 डिग्री ये घूमेगा, ये घूमता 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 120 डिग्री यहाँ पहुंचेगा, तो ये कॉइल यहाँ पहुंच जाएगी। ये कॉइल कहाँ पहुंच जाएगी, तो वाई कॉइल में, वाई कॉइल में अधिकतम वोल्टता उत्पन्न होगी, अधिकतम वोल्टता उत्पन्न होती है। फिर आर के 240 डिग्री घूमने के बाद, आर के 240 डिग्री या 240, क्योंकि आर 240 घूमे 120 तो ये घूम गया, 120 ये घूमेगा, फिर ये बी कॉइल यहाँ पहुंच जाएगी, फिर ये बी कॉइल यहाँ पहुंचेगी। तो आर के 240 डिग्री, 240 डिग्री कभी कभार ये आता है कि 4 पाई बाई 3 ये आता है, 4 पाई बाई 3 डिग्री घूमने के बाद या वाई के 120 डिग्री घूमने के बाद, लिख लो 120 डिग्री घूमने के बाद बी कॉइल में, बी फेज की कॉइल में, अधिकतम ईएमएफ उत्पन्न होगा। एक बात याद, बस यहां तक लिखना था, समझ गए मेरी बात आप। तो अब इसकी परिभाषा क्या लिखेंगे, देखो सबसे पहले इसमें अधिकतम ईएमएफ उत्पन्न हुआ, फिर 120 के बाद में इसमें हुआ, फिर 120 के बाद में इसमें हुआ। तो Phase Sequence की परिभाषा क्या लिख सकते हैं, लिख लो कि थ्री फेज सिस्टम में अल्टरनेटर में तीनों कॉइलों या तीन फेज की कॉइलों में अधिकतम ईएमएफ प्राप्त करने के क्रम को, अधिकतम ईएमएफ प्राप्त करने के क्रम को कला अनुक्रम कहते हैं। अधिकतम ईएमएफ सबसे पहले इसने किया, फिर इसने किया, फिर इसने किया। भारत में ऐसा ही होता है, भारत में ऐसे ही होता है। इसलिए भारत का कला अनुक्रम क्या है, अपने इंडिया में कला अनुक्रम क्या है, RYB होता है, RYB होता है। तो ये था इसकी परिभाषा, ये थी इसकी किसकी, Phase Sequence की परिभाषा क्या है। थ्री फेज सिस्टम में अल्टरनेटर में तीनों कॉइलों में अधिकतम ईएमएफ प्राप्त करने के क्रम को कला अनुक्रम कहते हैं और इंडिया में कला अनुक्रम RYB होता है। ठीक है, आगे इसके नुकसान और फायदे और प्रश्न कहाँ बदलता है, प्रश्न किस प्रकार टिपिकली कर सकते हैं, चित्र दिखाकर, डायग्राम दिखाकर आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, यहाँ कला अनुक्रम क्या होगा। आप ये मत लिख देना कि सर आपने RYB बताया था, हमने RYB ही कर दिया, नहीं, आप उस प्रश्न की कंडीशन देखो, उस प्रश्न की कंडीशन देखो कि प्रश्न में क्या दिया गया है और किस प्रकार से इसका आंसर पूछा गया है, उसी प्रकार से आपको Phase Sequence बताना है, न कि आप अपनी रटी रटाई भाषा बोलो। मैंने जो सिस्टम बताया उसके हिसाब से आपको बताता हूँ किस प्रकार प्रश्न का प्रारूप बदला जाता है।
अब देखो आपसे प्रश्न पूछा जाए, बस ये तो ये डायग्राम मिल सकता है आपको, या फिर ये डायग्राम मिल सकता है आपको। मान लीजिए कि ये डायग्राम मान लेते हैं, इधर वाला डायग्राम मान लेते हैं। आपको तीन फेजों का मैग्नीट्यूड दिया गया है RYB। अब सपोज करो यहाँ ये लिख दे, बस उसने प्रश्न की प्रारूप चेंज कर दिया, यहाँ बस ये लिख दिया आर तो ये है, यहाँ बी है और यहाँ वाई है। ये एंटी क्लॉकवाइज का डायरेक्शन है, तो यहाँ कला अनुक्रम क्या होगा बता सकते हो आप लोग? यहाँ कला अनुक्रम क्या होगा? पहले ये आएगा क्योंकि ऐसे घूम रहा है, फिर ये आएगी, फिर ये ऐसे घूमे, देखो ये घूमेगा, ये यहाँ आएगा, ये फिर ये पीछे आएगी। तो यहाँ कला अनुक्रम क्या होगा? यहाँ RBY होगा, ठीक है। अब आपसे पूछा जाए RY RBY है, यहाँ इनका नाम बदल दिया जाए और यहाँ लिख दिया जाए YBR। अब कला अनुक्रम क्या होगा? अब बता सकते हो कला अनुक्रम क्या होगा? देखो ये ऊपर दे रखा है, यहाँ डायरेक्शन DOR दे रखा है, तो क्या हो सकता है? ये Y होगा, YBR हो सकता है, YBR हो सकता है। और यदि इसी को एंटी क्लॉकवाइज घुमा दिया जाए, आप गौर से देखो, इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमा के दे दिया जाए तो कला अनुक्रम क्या होगा? YRB होगा, YRB होगा। ये ऐसे घुमा देंगे तो ये आपको प्रश्न का प्रारंभ देखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप रटी टाइप भाषा बोल सकते हो। मैंने ये बताया था कि भारत में क्या होता है, भारत में ये होता है। यहाँ क्या है कला अनुक्रम? यहाँ RYB है, red yellow blue. Red phase सबसे पहले, वाई फेज उसके बाद में, येलो फेज और बी फेज उसके बाद में आता है। ये भारत में कला अनुक्रम है। लेकिन ये आपको प्रश्न में कंफ्यूज करने वाले प्रश्न होंगे, कंफ्यूज करने वाले कुछ तथ्य होंगे जिनको देखकर आप प्रश्न का उत्तर दे सकते हो। ऐसा नहीं कि आप रटी रटाई भाषा जाओगे, प्रश्न का उत्तर दे सकते हो जिसके अनुसार। अब आप लोग समझ गए कि इसका डायरेक्शन कैसे गया, तो आपको लिखा मिलेगा एंटी क्लॉकवाइज घुमाया जाएगा, या आपको लिखा मिलेगा क्लॉकवाइज, नहीं तो आपको डायरेक्शन जरूर मिलेगा। और यहाँ पे मैग्नीट्यूड दिया जाए मिलेगा, ये वाई होगा, आर होगा, बी होगा, ये आपकी उसके ऊपर डिपेंड करता है। मान लीजिए कि सबसे पहले यहाँ आर ही दिया और यहाँ वाई दे दिया और यहाँ बी दे दिया, बस आप लोग देखोगे हाँ बिल्कुल सही है। डायरेक्शन नहीं देखा आप लोगों ने, डायरेक्शन यदि ऐसे है, ये एंटी क्लॉकवाइज है तो RYB अपने आप हो गया, RYB, लेकिन उसने डायरेक्शन ऐसे दे दिया, उसने ये डायरेक्शन। कला अनुक्रम क्या होगा आप लोग देखोगे कि कला अनुक्रम इसको ऐसे घुमा रखा है सबसे पहले ये, तो इसका कला अनुक्रम क्या हो जाएगा, इस प्रकार कला अनुक्रम बदलते RBY हो जाएगा, क्योंकि आर बी और वाई पीछे ऐसे घूमेगा ये, तो RBY हो जाएगा। समझ गए आप लोग? तो आपका प्रश्न कैसा होगा उसके हिसाब से आपको आंसर देना है। ये जो मैंने आपको बताया, ये बताया इंडिया में क्या होता है। इंडिया में भारत में कला अनुक्रम क्या है, RYB है। समझ गए आप लोग? अब देखेंगे, अब क्या देखेंगे कि इस कला अनुक्रम का महत्व क्या होता है, इस कला अनुक्रम का महत्व क्या होता है, कितना इंपॉर्टेंस है इसकी, इसकी इंपॉर्टेंस कितनी है वो देखते हैं। ये आप लोग समझ चुके हो, इसकी इंपॉर्टेंस देखते हैं। तो क्या लिखे, कला अनुक्रम का महत्व है, Phase Sequence का, Phase सीक्वेंस का महत्व क्या होता है, इस महत्वता की बात कर लेते हैं। Phase Sequence की महत्वता की बात करते हैं, इसकी इंपॉर्टेंस क्या होती है। अब देखो इंपॉर्टेंस की बात करें, आपके पास काफ़ी बार क्वेश्चन आएंगे कि Poly Phase System के सभी मशीनों में कला अनुक्रम का बहुत अधिक महत्व है, ये तो आप जानते हो। Poly Phase System अर्थात थ्री फेज की जितनी भी मशीनें होंगी, थ्री फेज में ट्रांसफार्मर भी आएंगे, थ्री फेज में अल्टरनेटर भी आएगा, सिंक्रोनस मोटर आएंगी, इंडक्शन मोटर आएंगी, सब प्रकार की मशीन आपको थ्री फेज की लग रही हैं, वहाँ Phase Sequence का बहुत अधिक महत्व होता है। अब कहाँ कितना होता है, जैसे मान लीजिए दो अल्टरनेटर पैरेलल में चल रहे हैं, दो अल्टरनेटर पैरेलल में चल रहे हैं। मैं आपको डायग्राम में दिखाऊं छोटा सा आपका, जैसे एक अल्टरनेटर ये है आप लोगों का, ये आपका आर, ये वाई और ये बी, तीन फेज लिया आप लोगों ने। एक अल्टरनेटर आपका ये चल रहा है, ये भी आपको RYB दे रहा है, ठीक है। ये आर होगा, मैं यहाँ बस बार लगा देता हूँ, देखो यहाँ बस बार लगाई आप लोगों ने, यहाँ बस बार लगा दी, यहाँ आर है, ये आर, ये वाई और ये बी है, यहाँ ये आर, ये वाई और ये बी होगा। तो यहाँ देखो अब इसका RYB ये है, RYB ये है, तो इसका आर ये पहुंचा यहाँ तक, इसका आर क्या पहुंचा, इसका आर यहाँ तक पहुंचा। अब ये बता रहा है कि इस अल्टरनेटर की बात करें, किसकी, इस अल्टरनेटर की बात करें तो ये कह रहा है कि आर फेज में सबसे पहले अधिकतम मान उत्पन्न होगा, लेकिन ये बोल रहा है कि आर यहाँ होगा, लेकिन अब इसके साथ इसका अधिकतम होगा, ये अधिक है, देखो ये अधिक है, लेकिन इसके तो कम आने से भी इसको इसके साथ अटैच कर दिया जाए, इसके इसके साथ, तो क्या होगा, इसके साथ ये शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो शॉर्ट सर्किट होता है वहाँ पे इन दोनों का ईएमएफ, किन दोनों का, इन दोनों का ईएमएफ बराबर जीरो हो जाएगा और दोनों जल जाएंगे, दोनों आग लग जाएगी दोनों में, दोनों के दोनों Phase Sequence जल जाएंगे। तो यहाँ आर होना चाहिए, यहाँ वाई होना चाहिए, यहाँ बी होना चाहिए। यदि ऐसा नहीं होता है, कैसा ऐसा नहीं होता, ये यहाँ पे है और ये यहाँ पे है, ये यहाँ पे है और ये यहाँ पे है, तो क्या होगा, शॉर्ट सर्किट हो जाएंगे। तो क्या कह सकते हैं, यदि दो अल्टरनेटर पैरेलल में चल रहे होते हैं या प्रचालित करने के लिए उनके Phase Sequence समान होना जरूरी है, उनका Phase Sequence समान होना जरूरी है, अन्यथा दोनों अल्टरनेटर क्या हो जाएंगे, शॉर्ट सर्किट हो जाएंगे और ईएमएफ का मान शून्य हो जाएगा और वहां पे दोनों के दोनों जल जाएंगे। ठीक है, तो इनका अल्टरनेटर का ये Phase Sequence जरूरी है। एक तो आपकी इंपॉर्टेंस ये है दोनों मशीनों में। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंस कहा आती है, थ्री फेज की मशीनों में ही इंपॉर्टेंस सबसे अधिक होती है। दूसरी बात बताऊँ आपको, जैसे मान लीजिए कि इसकी इंपॉर्टेंस बताऊँ आपको, जैसे कोई इंडक्शन मोटर है, ये आपने इंडक्शन मोटर ले ली, गौर से देखना मेरी बात, ये आप लोगों की इंडक्शन मोटर ली, इंडक्शन मोटर का स्टेटर ले लिया, मैं आपको ब्लैक रंग से दिखा देता हूँ, चलिए यहाँ दिखा देता हूँ। देखो ये इंडक्शन मोटर का रोट लिया, इसके ऊपर आप लोगों ने थ्री फेज की वाइंडिंग कर रखी है, इसके ऊपर आप लोगों ने स्टेटर पर थ्री फेज की वाइंडिंग कर रखी है। मान लीजिए कि आपने ये क्या क्या कर दिया, ये वाइंडिंग कर दी थ्री फेज की, एक फेज ये, एक फेज ये और ये थ्री फेज की वाइंडिंग कर दी। तो अभी क्या हुआ देखो, यहां लगाया आप लोगों ने ये आर, यहां वाई और यहां बी लगा दिया। तो इसके अनुसार क्या होगा, मान लीजिए कि इसका चुंबकीय फ्लक्स कैसे घूम रहा है, ऐसे घूम रहा है, ये क्या है, ये इन तीनों फेज की वाइंडिंग का चुंबकीय फ्लक्स रोटेट के स्वभाव का होगा। मान लीजिए कि चुंबकीय फ्लक्स ऐसे घूम रहा है आपको लोगों का, किस हिसाब से, इस RYB के हिसाब से ऐसे एंटी क्लॉकवाइज चुंबकीय फ्लक्स घूम रहा है, तो मोटर की डायरेक्शन क्या होगी, मोटर की घूमने की डायरेक्शन भी यही होगी, मोटर की घूमने की डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज होगी। मेरी बातें गौर से सुनना कि मोटर में इसका कितना इंपॉर्टेंस होता है, क्योंकि इसके कला अनुक्रम ये, इसमें सबसे पहले चुंबकीय फ्लक्स होगा, उसके बाद में इसमें होगा 120 डिग्री के बाद में घूमते रहेंगे। लेकिन उसके बाद में क्या होगा, आप लोगों ने यदि यहाँ इसका कला अनुक्रम बदल दिया, आप लोगों ने क्या हुआ, यहाँ पहले आर संयोजित था लेकिन अब यहाँ पे बी संयोजित कर दिया और यहाँ आर कर दिया और यहाँ वाई कर दिया, यहाँ आर कर दिया, यहाँ वाई कर दिया, तो क्या होगा, इसके चुंबकीय फ्लक्स की घूमने की दिशा ही बदल जाएगी, इसके चुंबकीय फ्लक्स की घूमने की दिशा ये बदल जाएगी, ये बदल गई। पहले कैसे थी, ऐसे एंटी क्लॉकवाइज थी, ये थी, अब कैसे होगी, अब ये होगी आप लोगों की घूमने की दिशा। तो मोटर की डायरेक्शन पहले कैसे थी, मोटर की डायरेक्शन DOR ये थी, अब मोटर की डायरेक्शन ये हो जाएगी, मोटर की DOR क्या हो जाएगी, क्लॉकवाइज हो जाएगी। तो मोटर की घूमने की दिशा बदलती है किन्हीं दो फेजों में से, RYB में से किन्हीं दो फेजों से यदि फेज बदल दिए जाते हैं मशीन में, तो उसके मोटर की घूमने की दिशा बदल जाती है। मोटर के DOR direction of rotation, motor की रोटेशन गति बदल जाती है, घूमने की दिशा ही बदल जाएगी। पहले एंटी क्लॉकवाइज थी, क्लॉकवाइज चली जाएगी। तो क्या होगा, बड़े बड़े औद्योगिक क्षेत्र की बात की जाए, बड़े बड़े औद्योगिक क्षेत्रों की जब बात की जाए तो क्या होता है, वहाँ अधिक इंडक्शन मोटर लगी होती है। माना कि सभी मोटरें क्लॉकवाइज घूम रही हैं और किसी ने Phase Sequence पीछे से चेंज कर दिया, RYB का मान RYB phase बदल दिए, तो सारी मोटरें उल्टे चले जाएंगी, एंटी क्लॉकवाइज घूमेंगी, तो पूरा का पूरा उत्पादन जो उत्पादन होता है वो प्रभावित होगा। मान लीजिए कोई रोल ऐसे चल रहा है, ऐसे घूम रहा है, जैसे किसी रोलिंग मशीन चल रही है ऐसे घूम रही है, तो वो ऐसे चलेगी तो पूरा का पूरा सिस्टम खराब हो जाएगा। तो औद्योगिक क्षेत्र में इंडक्शन मोटर में सबसे अधिक बड़ा रोल होता है इसका, कि मोटर की घूमने की दिशा बदल जाएगी और पूरा उत्पादन क्षेत्र प्रभावित हो जाएगा। एक तो ये है। कभी कभार क्या होता है, अपने यदि सिंगल फेस ये सिंगल अपने किसी घरेलू कार्य के लिए या किसी डोमेस्टिक वर्क के लिए थ्री फेज इंडक्शन मोटर काम में लेते हैं और उसका आपको घूमने की दिशा बदलनी है, तो क्या करोगे, उसका Phase Sequence बदल दो। अंदर से खोल के नहीं, ऊपर से जो तीन तार लगा रखे हैं उनमें से किसी दो को चेंज कर दो, कला अनुक्रम बदल दिया, पहले RYB था अब RBY कर दिया, तो मोटर के घूमने की दिशा बदल जाएगी। इसलिए इंडक्शन मोटर के घूमने की दिशा बदलने के लिए RYB होना जरूरी है। उसका Phase Sequence बदला जाता है कि दो फेजों को आपस में बदल दिया जाता है, तो वहां भी इसकी इंपॉर्टेंस होती है। ये तो थी बात इनकी किसकी इंपॉर्टेंस क्या रहेगी। लेकिन आपसे पूछा जाए तो क्या इस कला अनुक्रम को अपन पहचान सकते हैं कि इस जो थ्री फेज सिस्टम अपने पास आता है तो उसका कला अनुक्रम है क्या, क्या पहचान सकते हैं? तो उस पहचानने का तरीका बताता हूँ। तो इसलिए कला अनुक्रम को ज्ञात करने की विधियां आपके सामने पूछे जाएंगी, विधियां आपसे अवश्य पूछे जाएंगी। मैं आज उनको भी आपको बता देता हूँ कौन कौन सी विधियां होती हैं। तो Phase Sequence ज्ञात करने की विधियां, Phase Sequence अर्थात कला अनुक्रम, ज्ञात करने की विधियां की बात करता है। कौन कौन से मेथड होंगे जिनके द्वारा अपन पहचान सकते हैं कि इसका कला अनुक्रम ये रहेगा, उसकी बात करते हैं। देखो यहाँ पे अब आपको बता, दो विधियां आपको मिलेंगी। एक मिलेगी लैंप मेथड, लैंप विधि मिलेगी आपको। दूसरी विधि आपको मिलेगा एक मीटर मिलेगा जिसको बोलते हैं Phase Sequence इंडिकेटर मीटर मिलता है आपको। दोनों के नाम आपको लिखवा देता हूँ। क्या क्या मिलेगा आपको। एक तो मिलेगी आपको सबसे पहले number 1 lamp method, lamp method मिलेगी आपको, लैंप विधि मिलेगी आपको, लैंप विधि मिलेगी आपको। ये भी आपको बताऊंगा इसे कैसे पहचान कर सकते हैं। दूसरा होता है Phase Sequence इंडिकेटर मीटर होता है। अब इस मीटर में क्या आता है वो भी आपको बता देता हूं मैं। दोनों की दोनों बातें आपसे पूछे जाएंगे और कुछ नहीं है, बस आपसे यही पूछा जाएगा। अब लैंप मेथड में क्या होता है, देखो स्टार में आप तीन सर्किट, आपको तीनों फेजों के अंदर तीन आपको जैसे ही बना रखे ना उस प्रकार से सर्किट बनाते हैं, अपने खुद ने सर्किट बनाया जाता है अपने द्वारा। तो क्या होता है देखो यहाँ से आपको बता देता हूँ, ये आपकी बस बार होती है, ये आपकी, अब इसका पता नहीं है, अब इसका पता नहीं है अपने को कि कैसे इसका Phase Sequence होगा, लेकिन ऊपर से नीचे के ऐसे है तो यहाँ कर सकते हैं। तो एक सर्किट बनाते हैं, यहाँ पे एक सर्किट ये बनाते हैं, एक सर्किट ये लिया, एक सर्किट ये लिया और एक ऐसे यहाँ लेता है। तो यहाँ एक बल्ब लगाया, बल्ब को ब्लैक रंग से दिखा देता हूँ आपको, सर्किट की पहचान करना। यहाँ एक बल्ब लगाया, यहाँ दूसरा बल्ब लगाया, एक बल्ब यहाँ लगाया, एक बल्ब यहाँ लगाया और यहाँ लगा दिया आपको, ये लगा दिया। यहाँ क्या लगाया, चौक लगा देते हैं, एक इंडक्टर लगा देते, चौक लगा दिया मान लीजिए यहाँ पे। की पहचान करना, चौक लगाया। अब देखो इसका संयोजन करेंगे, संयोजन मान लीजिए इसका संयोजन तो यहाँ कर दिया आप लोगों ने, ठीक है, और इसका संयोजन इसके साथ कर दिया, यहाँ पे संयोजन कर दिया, और इसका संयोजन कहाँ कर देते हैं, इसका संयोजन यहाँ कर देते हैं। प्रश्न क्या पूछा जाएगा वो समझो आप। ये क्या होंगे, ये ए होगा, ये बी होगा, ये बी पॉइंट होगा, ये ए पॉइंट होगा सर्किट का, ये सी पॉइंट होगा। तीन पॉइंट आपको मिलेंगे यहाँ पे। अब देखो यहाँ बल्ब, देखो इस बल्ब की बात करें, ये बल्ब नंबर 1 होगा, ये 2 होगा, ये 3 होगा, ये 4 होगा। ये एक सर्किट इधर है, एक सर्किट इधर है। 2 नंबर पे मिलेगा आपको ए बी सी, 2 नंबर पे क्या मिलेगा ए बी सी, और 3 नंबर बल्ब पे क्या मिलेगा सी बी ए। ये याद रखने वाली बात आ गई। अब देखो यहाँ आपने सर्किट को पूरा किया, ICTP को ऑन किया, 3 फेज सप्लाई लगा दिया आप लोगों ने। अब क्या होगा, जैसे ये देखो ये सर्किट ऐसे है, लंबे से लगा रखे ना, ये सर्किट ऐसे है। यदि इस साइड के बल्ब जलते हैं, आपको माना कि बल्ब नंबर 2 तेजी से जल रहा है, बल्ब नंबर 2 तेजी से जल रहा है, तो उसका कला अनुक्रम क्या होगा आपसे पूछा जाएगा। उसका कला अनुक्रम क्या होगा, 2 जल रहा है तो ABC लिखा ना, ABC का मतलब RYB होता है, तो यहाँ आर, यहाँ वाई और यहाँ बी होगा।
यहाँ आर ये होगा, देखो ये नहीं ऐसे RYB होगा, ये एक बात ये होगी। लेकिन आपसे दूसरी बात पूछा जाए, ठीक है ना, यदि इसमें ऐसा नहीं है, यदि ये बल्ब तेज जलता है तो CBA है, तो यहाँ लिख दो RBY होगा, RBY होगा, मतलब Phase Sequence आपका बदल गया है। यही आपसे पूछा जाता है कि बल्ब नंबर 3 अधिक जल रहा है, ये नहीं जल रहे हैं, तो इस साइड के तो क्या होगा, ये Phase Sequence उल्टा होगा। यदि इस साइड के बल्ब जल रहे हैं तो क्या होगा, ये Phase Sequence उल्टे होते हैं। कभी कभार प्रश्न को यहाँ पे घुमाया जाता है, उस घुमाने वाले आपको कंडीशन बताता हूँ। यहाँ क्या होता है, ये लैंप विधि दो प्रकार से होती है। यहाँ क्या होता है, इस लैंप विधि में कैपेसिटर लगा देते हैं। कभी कभार क्या होता है, यहाँ पे कैपेसिटर लगा के दे देते हैं। कैसे मैं आपको सर्किट बना के दिखाऊँ, दूसरा सर्किट देखो, इस सर्किट को ऐसे बना देते हैं, जैसे ये आप लोगों ने बस बार ली और यहाँ पे आप लोगों ने क्या लगा दिया, यहाँ पे बस बार के ऊपर कनेक्शन कर दिया इसके, एक सर्किट ये बनाया और एक सर्किट ये बनाया और ये एक सर्किट यहाँ पे कैपेसिटर लगा दिया। यहाँ पे इसका संयोजन ऐसे कर देते हैं ये, और इनके संयोजन यहाँ कर देते हैं ये यहाँ पे इसके और इसके संयोजन ये हो गया। अब क्या होगा, यहाँ पे एक बल्ब यहाँ लगा देता हूँ, देखो मैं, फिर इसके नाम पूछे जाएंगे आपसे, एक बल्ब ये लगाया, एक बल्ब ये लगाया, एक बल्ब ये, एक बल्ब ये 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर। बस यदि यहाँ पे कैपेसिटर होगा, मान लीजिए कि कैपेसिटर की रेंज क्या होगी, 2.5 माइक्रोफैराड 400 वोल्ट की रेंज होगी कैपेसिटर की। याद रखना ये पूछा जाएगा, 2.5 माइक्रोफैराड 400 वोल्ट की इसकी रेंज है कैपेसिटर की, ये सी लगा दिया। तो लैंप विधि कितने प्रकार की होगी, लैंप विधि होगी आपकी दो प्रकार की, कौन कौन सी, एक इंडक्टर वाली और एक कैपेसिटर वाली। यहाँ पे क्या होगा, अब इसमें अंतर क्या होगा दोनों में, देखो इसमें अंतर पूछा जाए तो अंतर की बात की, अंतर क्या होगा, यदि यहाँ पे होगा तो एस, यदि इस 2 पे क्या मिलेगा, यहाँ पे पहले ABC था ना यहाँ पे, तो यहाँ पे CBA मिलेगा, उल्टा अंकन कर दिया जाता है। तो यहाँ क्या होगा CBA, और यहाँ क्या होगा ABC। यदि इस साइड के बल्ब तेज होते हैं तो ये RYBA हो जाएगा, और इस साइड के बल्ब तेज होते हैं तो ये हो जाएगा RBY, ऐसे हो जाएंगे। बस यही आपसे पूछा जाता है, ठीक है ना। तो इसका मतलब हो गया जिस साइड के लैंप तेज जलते हैं वहां आपको अंकन मिलेगा, नहीं मिलता तो आप पहचान कर लेना कि यदि इंडक्टर लगा रखा है तो यहाँ पे ABC होगा और यहाँ पे CBA होगा, तो ABC का मतलब RYB होगा। यदि यहाँ पे लैंप तेज जल रहा है तो Phase Sequence RYB होगा, यहाँ जल रहा है तो RBY होगा। आगे एक तो आपका ये था लैंप मेथड दो प्रकार की। तीसरी विधि बताता हूँ आपको, दूसरी विधि क्या होती है, एक होती है ये अपने Phase Sequence इंडिकेटर मीटर आता है, इसकी बात कर लेता हूँ ये क्या होता है। फिर आज का अपना टॉपिक पूरा। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, और इसी प्रकार इलेक्ट्रिशियन थ्योरी का संपूर्ण सिलेबस का अध्ययन करने के लिए जीरो लेवल से निमी पैटर्न के आधार पर Dandia Electrical Study चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है, ताकि भविष्य में जब भी नियरेस्ट कोई एग्जाम आती है तो आसानी से अपने पेपर को सोल्व करके अपनी सफलता प्राप्त कर सकते हो।
और दोस्तों ये अपना इस पॉलीफेज चैप्टर का लास्ट टॉपिक होगा। अगले वीडियो में ट्रांसफार्मर चैप्टर शुरू करवाया जाएगा, क्योंकि मैंने कम्युनिटी टैब में पोस्ट करके आपसे पूछा है कि इस टॉपिक के कंप्लीट होने के बाद कौन सा टॉपिक शुरू किया जाए, तो अधिकतर लोगों का कमेंट्स आया है सर ट्रांसफार्मर शुरू किया जाए। तो आप लोगों की डिमांड के ऊपर, आप लोगों की इच्छा के अनुसार ट्रांसफार्मर चैप्टर शुरू करवाया जाएगा। मेरी इच्छा थी कि आपको मैं मोटरें पढ़ाऊँ, मशीनें पढ़ाऊँ, कि इंडक्शन मोटर आएगी फिर सिंगल फेज मोटर आएगी, लेकिन आप लोगों की डिमांड क्या है, आप लोगों की डिमांड के अनुसार ट्रांसफार्मर का चैप्टर शुरू करवाया जाएगा। अगले वीडियो से ट्रांसफार्मर शुरू करेंगे। आज ये चैप्टर कंप्लीट होने वाला है। तो अब देखते हैं Phase Sequence इंडिकेटर मीटर क्या होता है। अब देखो Phase Sequence इंडिकेटर मीटर में कुछ नहीं था, एक इंडक्शन मोटर होती है, जहां मैंने आपको बताया कि इंडक्शन मोटर कैसे घूमेगी। एक इंडक्शन मोटर होती है, ये इसमें एक गोल चकती होती है, ये ऐसे, ये इंडक्शन मोटर होती है, इसके अंदर चकती इसके इंडक्शन मोटर के अनुसार घूमेगी। कुछ नहीं होता है इंडक्शन मोटर में। यहाँ ये गोल चकती नहीं ऐसे, ये गोल चकती ऐसे ऐसे होती है, गोल एक लोहे की चकती सी होती है जो डिस्क होती है। यहाँ इस साइड में और इस साइड में, ये कौन सी दिशा में घूमेगी, ये DOR बता रहा हूँ मैं, DOR रहेगी, ये DOR रहेगी, बस इसमें कुछ नहीं है। एक छोटी सी मोटर है, मोटर के ऊपर एक डिस्क लगा रखी है, डिस्क के घूमने की दिशा देखी जाती है। डिस्क के घूमने की दिशा क्या रहेगी, मैं थोड़ा बड़ा चित्र दिखा देता हूँ आपको कि Phase Sequence इंडिकेटर मीटर कैसे बनाएं। जैसे ये आप लोगों ने क्या ले लिया, ये ले लिया आप लोगों ने बस बार, ये ली, ठीक है ना। और यहाँ क्या लगाया, मान लीजिए यहाँ ये बस बार ले ली, बस बार नहीं भी लेते हैं तो कोई बात नहीं, सिंपल से आप मैं बस बार के अनुसार बता देता हूँ। यहाँ एक डिस्क लगाई आप लोगों ने, डिस्क में एक Phase Sequence इंडिकेटर मीटर लगाया जिसके ऊपर डिस्क होती है, जिसके अंदर क्या होती है, एक इंडक्शन मोटर होती है, कुछ नहीं होता, छोटी इंडक्शन मोटर होती है। यहाँ इसके ऊपर DOR का डायरेक्शन होता है, यहाँ पे ऐसा, यहाँ पे। और आपको पता है कि इंडक्शन मोटर की गति किस पे डिपेंड करती है, Phase Sequence पे डिपेंड करती है। Phase Sequence बदल जाता है तो इंडक्शन मोटर की घूमने की दिशा बदल जाती है। ये आपकी DOR आ गई, ये आपकी DOR आ गई, डायरेक्शन ऑफ रोटेशन आ गई आपकी, ठीक है। और बीच में क्या होता है इसकी बात करें, देखिए यहाँ पे ये इसका जो साहब दिखाई दे रही है, यहाँ मिलेगा RYB, यहाँ क्या मिलेगा RYB, और यहाँ मिलेगा RBY। और इसके इंडिकेटर के जो मीटर होते हैं वो कनेक्शन कहाँ होते हैं, उसको कनेक्शन आपको दिखा देता हूँ मैं। देखो यहाँ पे उसके संयोजन होते हैं, यहाँ पे इस डिस्क के नीचे यहाँ पे मोटर में कनेक्शन करते हैं थ्री फेज के कनेक्शन किए कहाँ से करेंगे, इस बस बार से कर देते हैं। यहाँ से 1 2 3 यहाँ लगाया इसका स्वरूप और इसके साथ कर दिया संयोजन, यहाँ इसके साथ संयोजन कर दिया, इसका इसके साथ संयोजन कर देते हैं और इसका इसके साथ संयोजन कर देते हैं। ये कर दिया आप लोगों ने संयोजन। ये क्या है, ये क्या है, इसकी बात अपने को नहीं करनी है। लेकिन यहाँ से 1 2 3 ऐसे नंबर लगा दें, 1 2 3 ऐसे नंबर लगा दें। यदि इस दिशा में इस डिस्क की घूमने की दिशा है तो ये क्या हो जाएगा, RYB हो जाएगा। यदि उल्टी दिशा में है तो ये क्या हो जाएगा, RBY हो जाएगा। ये आप लोगों के ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोगों ने Phase Sequence इंडिकेटर की जो मोटर घूमी है उसकी घूमने की दिशा को कैसे पहचाना आप लोगों ने, उसमें देखा क्या आप लोगों ने। तो कुछ नहीं है, यहाँ एक इंडक्शन, थोड़ी इंडक्शन मोटर होती है, उसके ऊपर गोल डिस्क होती है जिसकी घूमने की दिशा देखी जाती है कि किस प्रकार धीरे धीरे घूमती है। जिस दिशा में घूमी जाती है उसके ऊपर लिखा होता है कि ये RYB इधर है और RBY इधर है। तो ये तो था आपका Phase Sequence इंडिकेटर मीटर। तो Phase Sequence ज्ञात करने की कितनी विधियां हुई आपके पास? दो विधियां हुई। एक लैंप विधि, जो वो भी दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी? एक इंडक्टेंस टाइप होती है और एक कैपेसिटेंस टाइप होती है। दूसरा होता है आपका phase sequence indicator meter. Phase sequence indicator meter के साथ से आप अच्छे तरह पहचान कर सकते हो। ये इसमें ये इससे अधिक विश्वसनीय ये होता है। ये अपन ने खुद ने व्यवस्था की है और एक मीटर आता है तो मीटर विश्वसनीय माना जाता है। तो इन दोनों विधियों से बात की जाए तो Phase Sequence इंडिकेटर मीटर विश्वसनीय होता है। दोस्तों ये तो था आप लोगों का Phase Sequence कला अनुक्रम ज्ञात करना, कला अनुक्रम की पहचान करनी, कला अनुक्रम होता क्या है, भारत का कला अनुक्रम क्या है। अच्छा ये और भूल गया बताना मैं कि RYB क्या है, RYB क्या है, इसको रेड कहते हैं। इसकी फुल फॉर्म लिख लो, रेड, येलो और ये ब्लू, मतलब लाल, पीला और नीला, ये हिंदी शब्द है इसके, याद रखना बात। तो ये थ्री फेज जो अपने जो कलर कोडिंग देखते हैं, लाल तार मिलेगा आपको, एक पीला मिलेगा और एक नीला तार मिलेगा। ये थ्री फेज की कलर कोडिंग होती है, ठीक है। तो दोस्तों ये आज का चैप्टर अपना कंप्लीट हुआ। अगले वीडियो में ट्रांसफार्मर शुरू करेंगे। तो आपको यदि इस वीडियो से किसी प्रकार का कोई समस्या उत्पन्न हुई या आपको समझ में नहीं आया, या फिर भी आप लोगों के किसी इस वीडियो के प्रति कोई विचार व्यक्त हुए तो अपने कमेंट्स में लिख के जरूर बताना कि सर हमें अच्छे लगा या हमें पसंद आया, नहीं पसंद आया, या हमें कुछ समझ नहीं पाए, ठीक है। तो मैं अगले वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी बता दूंगा और एक वीडियो और बना के अच्छी तरह समझा दूंगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही था। Thank you, धन्यवाद।